इतने सारे केक के ऑर्डर तो चलिए इसे कैसे बनाना है वो दिखाते हैं। मैं यहाँ टीयर वाले केक्स जब भी मेरे पास ज़्यादा ऑर्डर होता है तो प्लेस करके सेट करके रख देती हूँ। अगर आपको क्रम कोटिंग किया हुआ पहले से रखा हुआ है गर्मियों के दिन में तो आपको डेकोरेशन करने में ज़्यादा टफ नहीं होगा। तो देखिए, एक मैंने डेकोरेट कर दिया है बड़ा वाला, चार पौंड का लगभग जो केक था, और ये रहा ढाई पौंड के करीब का केक। तो ये मैं बनाती हूँ। देखिए, अगर आप होम बेकर है ना तो एक पौंड, दो पौंड इस टाइप से केक का ऑर्डर मत लीजिए। कभी कभी ना प्राइस पे ही, जैसे कुछ कस्टमर्स बोलेंगे मुझे दो सौ का ही केक दे दीजिए, तीन सौ का दे दीजिए। अगर चार सौ रुपये पौंड, पाँच सौ रुपये पौंड है तो बारह सौ का कर दीजिए। तो उसके अकॉर्डिंग भी आप केक देने का कोशिश कीजिए। मेज़रमेंट आप उसी जो आप मेज़रिंग कप यूज़ करते हैं, जैसे अगर आप प्रीमिक्स से बनाते हैं या होममेड प्रीमिक्स से, जो भी चीज़ आप यूज़ करते हो तो मेज़रमेंट अगर प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा किसी कस्टमर ने मैं एक पॉइंट चार सौ रुपये का अगर देती हूँ और किसी कस्टमर को पाँच सौ का केक चाहिए होता है तो फिर क्या करती हूँ, जो नॉर्मल मेज़रमेंट वाला कप होता है उससे मैं दो चम्मच के करीब बढ़ा देती हूँ। अब एक कप में कितना स्पून आपका आता है वो तो आपके अंदाज़ पे है, या फिर आप मेज़र करके रख सकते हैं, और अगर आप अंदाज़ आपका सही आता है तो आप उससे भी कर सकते हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग मैं सारा कुछ ना अंदाज़ से ही करती हूँ एंड मेरा वेट एकदम परफेक्ट आता है। मुझे मेज़रिंग कप या स्पून की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस नॉर्मली मैं मेज़र करते जाती हूँ। पर ज़रूरी नहीं कि हर लोग एक परफेक्ट माप के साथ, परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ वो चीज़ कर पाए। तो देखिए यहाँ पे 140 या 150 ग्राम का जो रहता है कप, उससे अगर आप भर कर के लेते हैं, अच्छे से भर के लीजिएगा तो आपका आधा केजी का केक मार्केट स्टाइल जो बेकरीज़ में मिलती हैं, परफेक्ट आधा केजी का अगर आप एक कप यूज़ कर रहे हैं तो आपको 300 ग्राम, 250 ग्राम से लेके 300 ग्राम तक आपका केक का स्पॉन्ज बनता है। फिर सोकिंग करना, क्रीम लगाना, ये सब करते करते आधा केजी वेट पहुंच जाता है। पर जो होम बेकर्स होते हैं ना, उनके केक जो हैं वो थोड़ा वेट में ज़्यादा होता है। एक तो है कि मेज़रमेंट ऐसा नहीं है कि होम बेकर्स ध्यान नहीं रखते, ये अंदाज से मैं बनाती हूँ इसलिए ऐसा होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस होम बेकर्स है ना अपना 200% देते हैं। अगर आप बेकरी में लाते हैं तो वहाँ का एफर्ट और जो क्वालिटी है वो आपको 20 टू 30 परसेंट ही परफेक्ट मिलेगी, पर होम बेकर्स की ना 200 परसेंट की गारंटी है कि परफेक्ट ही मिलेगा हमेशा, चाहे वो वेट हो, डिज़ाइन हो, हर एक चीज़ आपको परफेक्ट मिलती है। फ्रेशनेस की तो कुछ कहने ही नहीं, बेकरी से तो तुलना भी नहीं किया जा सकता होम बेकर्स के केक को। तो मेरे वीडियोस को पूरा ज़रूर देखा करिए। हर वीडियोस में मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को कुछ नया सिखा के ज़रूर जाऊँ। तो देखिए यहाँ पे टीयर मैंने प्लेस करके रख दिया था। अभी केक के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आगे मैं बिज़नेस पर्पज़ से आपको बताऊँगी। तो यहाँ बस गनाश ली हूँ मैं, टू इज़ टू वन का रेशियो वाला गनाश ली हूँ, क्योंकि ये केक एक दिन पहले एक दिन पहले यानी 24 घंटे पहले मैंने कस्टमर को दिया था, क्योंकि मैं जा रही थी घर छुट्टी पे और मुझे ये केक देना था। तो एक दिन पहले मुझे ये केक बना करके कस्टमर को देना था। तो देखिए कभी भी इस टाइप का सिचुएशन हो सकता है कि आप अपने एरिया में इकलौते होम बेकर्स हों या फिर आपको ही मोस्टली लोग प्रेफर करते हैं केक लेने के लिए तो इस टाइप के सिचुएशंस आपके साथ क्रिएट हो सकते हैं। जैसे मेरे एरिया में सिर्फ मैं ही एक होम बेकर हूँ जो कि केक देती हैं। हालाँकि मैं जब केक जिनको सिखाई हूँ वो लोग भी केक सेल करते हैं, पर क्या है कि हमारे एरिया में दो कॉलोनी है, तो जो राइट बैंक को जिन्होंने मैंने सिखाया है वो लोग तो परफेक्ट बनाते हैं क्योंकि वो लोग कंप्लीट कोर्स किए हैं, तो उन्हें पता है कि किस तरीके से सोकिंग करनी है, किस तरीके से डिज़ाइनिंग करनी है, किस तरीके से स्टोर करना है, क्रैक्स ना आए केक में, हर एक छोटी छोटी जानकारी मैं प्रोवाइड की हूँ। बट कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें मैं केक सिखाई तो हूँ पर अधूरा ज्ञान जानने के बाद ही कुछ लोग सोचते हैं अब तो मुझे पूरी जानकारी हो गई और मैं अपना बिज़नेस ओपन कर सकती हूँ, और इसी चक्कर में वो लोग पूरी चीज़ नहीं सीख पाए हैं, जिससे मुझे फिर आते हैं फ़ोन मैसेजेस कि आपने उन्हें केक सिखाया पर उनके केक का टेस्ट आपके वाला टेस्ट से मैच नहीं करता है। पर देखिए, मैंने तो अपना हंड्रेड परसेंट दिया, पर ज़रूरी नहीं कि जो बना रहे हो वो अपना हंड्रेड परसेंट उनका आए। तो खैर ये तो बात हुई टेस्ट की और हाथ की। हर एक के हाथ में वो टेस्ट नहीं हो सकता या वो नहीं टेस्ट ला सकते, पर यहाँ पे मैं आपको छोटी-छोटी चीज़ें बताती हूँ जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो देखिए, ये केक मैं एक दिन पहले 24 घंटे पहले दे रही थी। तो अगर आपको भी कभी इस टाइप के केक को देना हो, कस्टमर को पहले देना हो, या आप मॉर्निंग में दे रहे हैं, रात में कट होने वाला है केक, तो आप दो तीन बातों का स्पेशली ध्यान रखिए। एक तो कि क्रीम बहुत ज़्यादा विप नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट अगर आपका क्रीम थोड़ा सा सॉफ्ट हो तो चलेगा। जैसे कि नॉर्मल स्टिफ पीक्स वाले क्रीम तो हम लोग बनाते हैं, तो जितना देर हम लोग बीट करते हैं उससे हल्का सा स्लाइटली आप थर्टी सेकेंड्स कम बीट कीजिए, ठीक है। तो क्रीम के है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्टिफनेस नहीं आएगी, स्मूथ सा रहेगा क्रीम। और अगर आप स्मूथ क्रीम से केक की आइसिंग करेंगे तो जो क्रीम है उसमें क्रैक्स नहीं आएंगे। जैसे आप देखते होंगे कि दो दिन अगर आप केक रख दिए फ्रिज में या क्रम कोट करके अगर आप फ्रिज में रख दिए तो केक में क्रैक्स आ जाते हैं, वो चीज़ अवॉइड होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि अगर आप फॉन्डेंट के टॉपर्स यूज़ कर रहे हैं तो उन्हें आप अलग से कस्टमर को दें, केक पे प्लेस करके नहीं दें। और अगर केक पे प्लेस करना है तो उसे कैसे स्टेबल बनाना है उसका अलग से मैंने वीडियो बना रखा है, तो आप वो वीडियो चेक कर सकते हैं। तो ये सारे केक्स मैं 24 घंटे पहले ही कस्टमर को दी थी। जितने भी केक्स के ऑर्डर थे सारे बर्थडे के ही थे और सारा मैं 24 घंटे पहले दी थी। तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो पेपर टॉपर मैं बनाई हूँ ये घर पे बनाई हूँ, तो इसे कैसे बनाना है उसका भी वीडियो अपलोडेड है और उससे रिगार्डिंग जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो मैं आपको दूसरे वाले केक जो जंगल थीम केक है उसमें शेयर करूँगी। सो मिलती हूँ अगली वीडियो में। ये वीडियो पसंद आई हो तो like share subscribe. Thank you so much for watching. Bye bye.